कैसे हैं आप सब लोग मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये सोशल मीडिया का पड़िवार अपने घर में एकदम स्वस्त होगा व्यस्त होगा और मस्त होगा और डेफिनिटली अपनी लाइफ में आप सभी ने बहुत ही सारा पॉजिटिव आटिट्यूड जो है वो बनाय रख और यही जो नूर है यही जो गलो है आपको आगे काम्याबी की तरफ बढ़ाने में आपकी मदद करता है आप बहुत सारे लोग को देखते होंगे जो बहुत चुटी-चुटी परिशानियों के जीवन में आने के पाद बहुत ज़्यादा हताश हो जाते हैं परिशान हो ज प्राइट करती है क्योंकि यही positivity जो है यह आपके औरा के अंदर एक positive vibrations create करती है So make sure परिस्थिती कितनी भी विकट क्यों ना हो खुद को disturb नहीं करना है परमात्मा के हाल पर परमात्मा के भरोसे सब छोड़ दीजिए definitely यकीन वानिये कि हो सकता है जो आपने सोचा हो जो मैंने सोचा हो वो ना हो लेकिन वो जरूर होगा जो हमारे लिए अच्छा है यह कि परमात्मा का प्लाइन अगर है तो definitely उस पे संदेह की तो गुंजाईश ही नहीं होती है दोस्तों इसी positive attitude के साथ हिंदुस्तान में जो festivals हैं उनकी शिरुवात हो चुकी है त्योहारों का जो आगमन है इस साल में होने लगा है अब आने वाले हैं नवरात्रे नवरात्रों के बाद आएगा दशहरा फिर आएगा करवा चौत फिर आएकी दिवाली और शादियों का सीजन भी स्टार्ट हो जाएगा इसका मतलब कि हम सभी के अंदर एक वो चाहत जो खुबसूरत दिखने की होती है जो अपने चहरे को और जादा बहतरीन बनाने की होती है वो इस समय पर सबसे जादा चरम पर होती है सबसे ज़्यादा पीक पर होती है और इसी समय पर हम अपने चहरे पर बहुत सार एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तो एक्सपेरिमेंट्स नहीं करने हैं जो आज मैं आपके DIY Anti-Aging Skin Titling Cream बनाने वाला हूं उसको आपको बनाना है उसको अस्तमाल करना है और आप देखोगे कि ये जो Natural घर में बनने वाली जो ये एक आपकी DIY क्रीम है ये आपकी Skin को 15 से 20 दिनों के अंदर ही अच्छा खासा Lifting Effect देने वाली है लेकिन शर्ट सर्फ इतनी है जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूं उसी तरीके से आपको करना है और इस formulation के साथ में किसी भी तरह की छेड़ चाड़ नहीं करनी है क्योंकि हम इसे बहुत सारे लोग पता क्या करते है सर इसकी जगा ये मिला लूँ सर इसकी जगा पर ये कम करके ये ज़ादा डाल लूँ प्लीज मत कीजे जो भी कुछ आपको बताया जाता है वो अल्रेडी पहले बहुत सारे लोगों पर ट्राइ किया हुआ होता है उन पर इस्तमाल किया हुआ होता है मैं क्योंकि डॉक्टर हूँ तो definitely मैं बिना किसी प्रैक्टस के बिना किसी ट्राइ के आपको कोई भी ची सजस्ट नहीं करता हूँ So make sure कि अगर आप इस channel पर है तो जैसा आपको बताया जा रहा है बिल्कुल वैसा कीजिए positive attitude रखिए, patience रखिए और आप देखोगे आपको बहुत ही जादा अच्छे results मिलने लगे हैं मैं हमेशा कहता हूँ दोस्तों कि जिस तरीके से हम बाहर से अपनी स्किन को खुबसूरत बनाने के लिए ageless बनाने के लिए glowing बनाने के लिए प्रयास करते हैं विल्कुल वैसे ही हमें शरीर के अंदर भी प्रयास करने हैं क्योंकि अगर हमारे शरीर अंदर से कोखला है उसमें पोशक्तत्वों की कमी है उसके अंदर जब खाना डाल रहे हो वो खाना आपके शरीर को लग नहीं रहा आपके शरीर में अब्सॉब नहीं हो रहा है तो डिफिनिटली आप कुछ भी कर लीजे बाहर से आपको उसका असर नहीं आएगा और ऐसा बहतरीन शरीर अंदर से स्वस्त शरीर पाने के लिए हम बहुत सारी चीज़े करते हैं लेकिन हम एक चीज़ भूल जाते हैं और वो है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जब तक हम अपने डाइजेस्टिव सिस्टम पर काम नहीं करेंगे जब तक हम अपने पेट को हेल्दी नहीं बनाएंगे तब तक कुछ भी आप कर लो वो आपकी बॉड़ी पर एफेक्टिवली काम नहीं करके देगा तो digestive system अगर दिखा जाए ना तो इस समय पर पिचाना भी प्रतिशत लोगों का खराब है reason जो कि हमारे diet अच्छी नहीं है जो diet के अंदर हम सोचते हैं कि बहुत कुछ healthy खा रहे हैं उसमें बहुत सारे chemicals होते हैं, pesticides होते हैं, fertilizers होते हैं और कुछ भी हमारे शरीर के अंदर healthy नहीं जा रहा है तो इन सारी चीसों को शरीर में absorb करने के लिए ताकि शरीर healthy रहे शरीर के अंदर जो हम डाल रहे हैं वो absorb हो और skin को वो supply हो या बाल को वो supply हो उसके लिए मैं आपको इक product recommend कर रहा हूँ इसे आप ज़रूर अपने routine में शामिल कीज़ेगा इससे पहले भी मैंने दो बार अलग-अलग वीडियो में आपके product recommend किया है बहुत सारे हमारे viewers ने, बहुत सारे हमारे family members ने इनको try किया comments के माध्यम से बताया भी कि हमें बहुत अच्छे result मिल रहे हैं और इसी बज़ा से मेरा confidence जो होता है वो और आगे बढ़ता है और मुझे लगता है कि वो नए बच्चे या वो नई audience जो रोज इस चैनल के साथ जुड़ रही है उन्हें भी इसके बारे में पता होना जरूरी है दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ उर्जा life sciences के उर्जा प्लस malt के बारे में यह उर्जा प्लस malt जो आप देख रहे हैं यह एक आयूरवेदिक combination है जिसकी बज़ा से हमारे शरीर का जो digestive system है वो बहुत जादा healthy होता है हमारे शरीर में हमारे digestive system में जो चीजें डालने के बाद भी है जो चीजें खाने के बाद भी absorb नहीं होती है उनके absorption को पढ़ाने में यह हमारी बहुत जादा मदद करता है सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारे शरीर में constipation हो जाता है या बाप्स की या acidity की या bloating की problem होती है उसको खतम करने में भी उर्चा प्लस का यह जो malt है यह हमें बहुत जादा help करके देता है इतनी सारी आयरुवेदिक herbs इसके अंदर है ना कि मैं नाम लेता लेता ठक जाओंगा लेकिन शायद यह herbs खतम नहीं होंगी मैं अगर बात करूं तो इसके अंदर आमला, अश्वगंधा, द्राक्ष, शहत, शिलाजीत, कौँच के बीच, शतावरी, विदारा, दालचीनी, पीपल, इलाइची और अगर भस्मों की बात करूं तो अद्रक भस्म, लोह भस्म, बांग भस्म, पारवती, पिस्ती, सुन, मक्षिका भस्म, आदी बहुत ही सारी natural herbs का और आयुवेदिक herbs का combination किया गया है इसे लेना बहुत असान है, 18 साथ से उपर का कोई भी व्यक्ति इसे अपने रूटीन में शामिल कर सकता है, इसे बजन बिलकुल भी नहीं बढ़ेगा और इवन ये आपके digestive system को बहतर बना करके, आपके शरीप में जो जमाव fat है, उसको भी खतम करने में आपकी मदद करेगा इसे तिन में दो बार लेना होता है, लगबर 10 से 15 ग्राम के आसपास, आप इस malt को ले लीजे, दूद में मिला लीजे, पानी में मिला लीजे, या फिर आप इसे सीरप के तरह भी पी सकते हैं, दिन में दो बार लीजे, और 3 से 4 महिने लगातार प्रयोग करने के बाद आप बहुत ही जाता बहतरी इन रिजल्स मिल रहे हैं, इसे परचेस करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप जाए एक बार से स्टडी कीजिए, इसे रीड कीजिए, इसके बाद अगर आपको लगता है कि आप कन्विंस हो रहे हैं, आपके ल नाइट क्रीम के बारे में, इसे बनाने के लिए हमें छे इंग्रीडेंट्स की जरुरत होने वाली है, पहला जो इंग्रीडेंट है, जो कि हीरो इंग्रीडेंट होने वाला है इस क्रीम का वो है आलू का स्टार्च, आलू का स्टार्च मतलब कैसे निकालेंगे, ये समझने वाली बात है, तो हमें क्या करना है, एक medium size का आलू ले लेना है, इस medium size के आलू को हमें grate कर लेना है, कदुकस कर लेना है, और कदुकस करने के बाद में हमें इसे निचोड लेना है, जब हम इसे अच्छे से निचोड लेंगे, इसका juice निकल करके कर्टोरी में आ जाएगा लेकिन इस जूस को जब आप एक घंटे के लिए छोड़ दो के तो जूस उपर तैरने लगेगा और नीचे बैठ जाएगा आलू का स्टार्च यही इस क्रीम का एक हीरो इंग्रीजिंट है जो कि हमारी स्किन को ग्लो भी देगा हमारी स्किन को टाइटरिंग प्रोपरटीज भी देगा और हमारी स्किन के अंदर जो pigmentation आ गया है, dark circles आ गये हैं या जो fine lines आ गयी है या जो freckles आ गये है या जो uneven skin हो गयी है उसको खतम करने में भी हमें मदद करेगा तो यह जो आलू का starch हमने निकाला है यह हमें लेना है लगबग 2 चमच के आसपास तो एक medium size का अगर आप आलू कद्दू कस करके juice निकालके starch बनाओगे तो 2 चमच starch आपका असानी से आ जाएगा दूसरा ingredient जो दोस्तों इसके अंदर हमें add करना है वो है इस cream का base मतलब कि aloe vera gel तो जितना हम starch डाल रहे हैं उसका दो गुना हमें यहाँ पर aloe vera gel add करना है मैं हमीशा कहता हूँ कि aloe vera gel अब plant based मत use करो जो कि जो plant based होता है वो ज़रूरी नहीं है कि वही variety हो जो skin पे लगाने के लिए suitable होती है इसी बज़ा से बहुत सारे लोग हमें complain करते हैं कि sir मैंने aloe vera लगाया था प्लांट से और मेरी skin में acne आ गया, मेरी skin में sensitivity हो गई, मेरी skin red हो गई कारण क्योंकि जो घर में लगा aloe vera है वो बिलकुल ज़रूरी नहीं है कि वो वही हो जो skin के लिए suitable है तो ऐसी condition में ready meat आप aloe vera gel लिजे लेकिन वो organic होना चाहिए मैं amazon से लेने का आपको उसका link भी दे दूँगा तो दो चमच starch आलू का, चार चमच aloe vera gel लिया है तीसरी जो चीज़ दोस्तों हम यहाँ पर ले रहे हैं वो है केसर लेको केसर महंगा है, मैं मानता हूँ इस बात को लेकिन इतना महंगा नहीं है कि हम अफोर्ट नहीं कर सकते हैं अगर आप 50 रुपे की या 100 रुपे की दम छोटी सी डिब्बी भी खरीदोगे न केसर की और उसके 4 धागे भी अगर अपने स्क्रीम को डाल दिये या स्क्रीम में मिला दिये तो इस क्रीम की जो वैल्यू है वो दोगुना बढ़ जाती है और हम सब लोग कई हजारों रुपे के कॉस्मेटिक प्रोड़क्स खरीदते हैं बात्रूम्स में बहा देते हैं, वेस्ट कर देते हैं, फैक देते हैं केसर का दूद पीजिए, केसर को अपने खानी पीने की चिज़ों में एड कीजिए चलिए, वो तो दूर की बात है, लेकिन इतलीस्ट इस क्रीम में चार धागे केसर के डाल दीजिए केसर का या केसर या रंग, केसर या एफेक्ट जब आपके चेहरे पर आएगा ना चल रहा है, सर्दी की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, जहां पर एक्चुली मौसम कैसा रंग बदल लेगा हमें पता ही नहीं है, हर घर में दिवाली की सफाई चल रही है, सडकों पर कुछ ना कुछ चल रहा है, तो यह जो डस्ट है, जो पॉलूशन है, यह हमारी स्किन को डाम नहीं क्या, तो मजा आ जाएगा, नमबर पाच जिंक रीटिन दोस्तों इसके अंदर हमें डालना है, वो है दो कैप्सूल्स विटमिन ए के, विटमिन ए जो है वो यहां इसलिए हम एड कर रहे हैं, क्योंकि विटमिन ए हमारी स्किन को एंटी एजिंग प्रपरटीज देता नमबर च्य और नमबर लाश्ट जिंग्रेइटिन दोस्तों वो है ग्लसरीन, ग्लसरीन जो है वो एक हाईसा ग्लसरीन जी हमें बहुत बहुत जादा मदद करता है ति सकिन से कहीं घो जाती है और यह खमारे स्किन में बरकरार तो इसकी वजह से हमारे चेहरी का प्लंपीनि वो maintain रहता है, skin की जो aging process है वो delay हो जाती है और हम जैसे 10 साल या 12 साल या 15 साल पहले दिखाई देते थे उतने ही खुबसूरत हम दिखाई दे सकते हैं तो एक चम्मच हम यहाँ पर glycerine add करने बले हैं मैं सारे ingredients फिर से repeat कर रहा हूँ दो चम्मच हमने आलू का बना हुआ starch लिया है उसका दो गुना मतलब चार चम्मच हमने यहाँ पर organic aloe vera gel डाला है लगबग चार धागे हमने यहाँ पर केसर के डाले हैं दो से तीन चुटकी यहाँ पर हमने हल्दी का add किया है अगर normal हल्दी की जिगा पर कस्तूरी हल्दी मिल जाए तो जादा अच्छा होगा नमबर पांच हमने दो capsules आपर vitamin E के डाले है और नमबर च्हे हमने यहाँ पर एक चम्मच glycerine डाला है मिलाए इन सारी चीज़ों को और लीजे आपकी पहतरीं glowing skin anti-aging cream बन करके तयार है जिसे आपको रोज रात को चहरे पर लगाना है और 10 मिनिट मसाज करने के बाद skin में जजब हो जाने देना है मतलब skin में absorb हो जाने देना है जितना जाधा आप अच्छे से मसाज करके इस skin में absorb कराओगे उतना जाधा अच्छे results आपको यहाँ पर मिलने वाले है So make sure अच्छे से मसाज कीजिए और जब आप मसाज कर रहे हो आपके steps upward होने चाहिए outward होने चाहिए तकि आपकी जो muscles है उनके जो origin है, insertion है करना है हर साथ दिन पाद या हर दस दिन पाद आपको इसे repeat करना है नमबर दो आप इसे बना करके refrigerator में रखोगे बाहर नहीं रखोगे नमबर तीन store करने के लिए आप कोई भी metal का बरतन इस्तमाल नहीं करोगे मतलब steel का aluminum का ऐसा कोई बरतन नहीं लोगे पहतर होगा कि आप कांच की जो बरनी रहती है कांच की छोटी डिपी रहती है वो यूज करो वो नहीं है तो plastic यूज करो बट metal करने पर इसके अंदर जो ingredients है वो थोड़े से contaminated हो जाते हैं और आपकी cream के results कम हो जाते हैं दोस्तों मैं अमीद करता हूँ कि आज का video content definitely आपको पसंद आया होगा इस screen को बनाईएगा ट्राइ कीजेगा और ट्राइ करने के बाद comments के मादियम से हमें अपना feedback जरूर दीजेगा आपका प्यार आपमें चैसे देते हैं बिल्कुल बैसे ही देते रहेंगे इसी आश्रक के साथ आप चल विदा लेता आपका knowledge friend Dr. Manoj Thank you so much Bye Bye Love you all